नमस्कार फ्रेंड, Mission DSSB YouTube channel में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लाए हैं जो पुब्लिक सर्विस कमिशन अलावाद उत्रपरदेश में जो वकेंसी निकलिया है online application from submission of advertisement number यह है 2018 assistant teacher की जो वकेंसी निकलिया है इसमें trained graduate grade है man or woman दोनों के लिए अलग-लग है अलग-लग दोनों के लिए बरांच है exam 2018 तो इसका जो registration start date है वो 15 March 2018 से registration इसका start है उसके बाद है registration last date जो इसकी last date है वो 12 April 2018 है उसके बाद है fees deposition last date है fees deposit की जो last date है वो 12 April 2018 ही है और जो submission last date है वो 16 April 2018 है तो यहां से हम apply करेंगे इसके दिए first of all आपको वेबसाइट पर जाना होगा जो है UPSC.up.nick.in first of all इस पर हम जाएंगे तो हमारे को यह दिखाएगा तो हमी click here to apply online प्लिक कर देना है उसके बाद हम इस पेज पर आजाएंगे जिस पेज पेज पर ये अड्रोटर्जमेंट अप्लिकेशन फॉर्ड ओंलाइन सब्मिशन ओन्ली तो सहायक शिक्षक प्रिक्षक प्रिक्षा तो यह इसके पर view advertisement पर click करेंगे तो आपको यह option आएंगे click here to English document file है Hindi document file है मैं recommend करता हूँग आप PDF file डाउड़ करें हिंदी में करें चाहें इंग्लिश में करें तो इंग्लिश में हमने PDF file download कर लखी है तो आप आपको हम दिखा लेते हैं यह उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्भी किविशन इसकी जो ओनलाइन डेटा यह हमें डिसके सपहली कर चुके हैं डेटा सारी कब-कब form fill होंगे लास्ट इट कब है उसके बाद हम बात कर लेते हैं इसकी जो फीस है तो 100 पे इसकी फीस है प्लस में online processing फीस है 25 पे तो एक्सुपचीस अपर लगेंगे online फीस भरी जाएगी यह जनरल कास्ट के लिए अन्रिजर्ड मतलब जनल कास्ट और उसके बाद है शेडूल कास्ट से के लिए जो 40 प्लस 25 तो 65 हो जाएगा उसके बाद है handicapped, handicapped के लिए 25 ओनली है और उसके बाद है dependence of the freedom fighter according to their original category जो original उनकी category है उसके इन्सार से लगेगा उसके बाद हम आगे चलके बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी पोस्ट है इसमें आयो ही है तो इसमें सज्जक्ट वाई दियो ही है जो यह मैन के लिए मैन अगरी कल्चर टोटल है तो टोटल 564 जो अगैंसी है इसमें यह दियो ही है नेक्स्ट जो है वो अन्रिजर्वड मत यह जनल कास्ट के लिए अधर प्रकविड कास के लिए है एसी के लिए ऐसे अलग लग लग दियो है तो आप देख सकते हैं तो आप निच्चे दियो लिं पांच दस अजार लगबग आप साथ सो दस यार साथ सो लगबग पोस्ट है टोटल निकाल लिए उसके लाए हम चलते हैं कि यह जो उसकी क्वालिफिकेशन क्या क्या रहेगी तो आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाए यह पीडिया फाइल तो आप वहां से असानी से आप दे मेरा जो सब्जेक्ट है वो मैथ है तो हम मैथ से अप्लाई कर रहा हूं तो यहां से हम अप्लाई कर देते हैं रस्टेशन पर ठीक है जी उसके बाद इन्होंने क्या दिया हुआ कि क्या आपने पूरो में कभी भी लोग से आयोग दारा जूजित किसी पद है तो ओनलाइन सब्सक्राइब तो मैंने कभी अवेद्न इट इंट इसट्रीक ऐस उरू लिए नहीं कर देता हूं ठीक उसके बाद आपने यहां आजाएगा की मैं चिस की हम अप्लाई कर रहे हैं थिक है तो उसमें अग्ड़ डेट ब्ल्द एम लोगरेशन तो उसमें इसमेंद डिया में और यूपी का अगर डॉमिचल है तो थीक है जाहां पर आपको आपको स्थेट गोफिस कमिशन तो इसमें यह कहा कि आपको कभी भी सर्फिस कमिशन से निलम्भित किया गया है अगर किया तो यस करेंगे अधर्वाइज नो कर देंगे तो उसके बाद है डेट उफ बर्त है जो यहाँ पे जो कैटेगरी आगर आप यहाँ पर युपी का डॉमिसिल यह करेंगे तो आपको कैटेगरी यहाँ पर यहाँ पर अलग लोग ऑप्शन आ रहे हैं और यू डिपेंडेट ओफ यू फ्रीडम फाइटर है या नहीं है तो यह सब कुछ बिलेगा अगर यहां पर नो करिंगे डॉमिसी नहीं है तो यहां पर आपको जनरल ही रहेगा अथर जो भी होते हैं स्टेट के तो वह जनरल भी मने जाते हैं चाहिए वह किसी भी कास्ट में हो तो नेक्स्ट हम डेट अबर्थ भर देंगे यहां पर कि तो चार्ज नुनीसो बन में टिक है यह जो डेटो बर्थ अ के लिए टिक जो कर रहा है एक साथ दो होजार अठ्ट्वा से कर रहा है तक हुआ तो जेन्डर जो जेन्डर है उसके बाद आरिव नेरिड और नो कर देंगे हैं अगर आप मेरेड नबर नंबर हम पर देंगे को अशसरा एमेल आइडी इमेल इडि बरदी उसके बाद हाथ करते हो इसमें प्रोब्लम वाली बात नहीं इसके बाद है High School High School प्रदी जी जहां से आपने High School के आपके निधिरी किया है इसके बाद है Year of Passing तो आपने जो आपके 10th कि थी तो आहने कब वह 10 पास किया है है यहाँ पर आपको 10 आपका 10 जो रोल नमबर है ढस्मि एक लास का वो आपको को कर देना इसके बात है इंटरमेडियाट तो इसमें में प्लस-टू लेवल की जो आपकी इन्वलमेशन है वहाँ वन फिल करनी है उसके बाद आपको उसका एयर फिल आपका सब कुछ यहां पे आ चुका है तो अब हम आई है डिखा आप यहां पर लिखा गाए तो आपको जो रिचेशन नमबर यह वाला है तो आप यहां से इसको नोट कर लिजिए उसके बाद एक टूपर सैस्फॉर प्रेमेंट के लिए आप रसीट कर सकते हैं तो मैं इसे एक बार सेव कर रहा हूं इसे सेव करने के लिए आप डारेक्ट कंट्रोल पी दबास अपने अपने लेप्टप में आपको सेव का उप्शन आ जाएगा यह पीडिया फाइल में आपको सेव का सकते हैं तो नेक्स्ट हम चलते हैं आप फीस पे तो फीस कैसे पे करनी है प्लिक है टूपर सीट पर इमेंट तो यहां क्लिक कर सकते हैं चलते हैं इस में बहुत सारे औसे नेट बैंकिंग भी आपका कार्ट पेम εδώ की अधर बैंक डेपिट कार्ट से भी आप कर सकते हैं कोई भी चार्ची उसका अप्पा नहीं कटेगा अधर बैंक से नेट वेकिंक करेंगे तो चार्ची उसका अधर वाइस को निकाट तो मैं अधर पे जा रहा हूं तो यहाँ से अधर कर देने करेंगे तो आपका debit card यहां पे option आ लेगा तो आप उसका नुम्बर फिल करके आप next प्रसीड कर सकते हैं इसमें ते आला card का नुम्बर तो आप यह सारे डिटेल करने के बाद आपको CVV नंबर और यह टाइप और क्रेक्टर फिल कर दिना उसकी बाद पेपे क्लिक कर दिना जैसे ही आप पेपे क्लिक करेंगे तो आपको पास next option आएगा जिसमें आपका एक OTP generate होगा और mobile पे आपका OTP आएगा इसमें आपको ATM PIN फिल कर दिना उसके बाद आपको OTP mobile पे receive होगा जो आप जो अपने mobile नंबर दे रख है तो उसके बाद आप payment कर पाएगे तो नेक्स्ट हम इसके बाद जो आएगा जो option है वो signature और photo का आएगा तो यह देखिए हमने successfully इसका एक screenshot आप ले लीजिए उसके बाद आप click here to automatically generate कर दिया उन्होंने तो उसके बाद आप proceed for final submission print payment receipt तो आप payment receipt को print कर लीजिए उसलद save कर लीजिए अपने desktop पे या कहीं भी उसके बाद आप proceed for final submission है तो उसके लिए हो next उसके बाद option है हमारा click here to spreadsheet उसके बाद हमारे पास जो option है इसमें photo और नीचे signature होना चाहिए तो उसके लिए यहाँ पे दिया वह click here for guidelines for uploading photo and signature तो यहां से आप पड़ भी सकते हैं कि कौन-कौन सी guidelines है मतलब वैसे तो normally है जो size है आपकी photo का पचास के बी से उपर नी होना चाहिए पचास के बी से नीचे नीचे होना चाहिए तो आप यहां पे अपनी photo को upload करवा सकते हैं यहां से choose file तो हम चूज कर लेते हैं हमने photo पहले ही चोटी करके रखी हुए तो यहां पे photo दिखा रहा ह बिल्कुल सही तो देखे है हमारा photo upload successfully हो चुका है तो लास्ट में हमारा एक option बज़ा था प्रसेस्ट फार फार फाइनल समिशन होता अप्लिकेशन तो अब हम फाइनल समिशन ता देंगे अप्लिकेशन का तो देखें I declare that I have read the instruction and detail इसमें हम दोबारा भी देख सकते हैं कि हम तो इसे प्लीज केरफुली आप चेक कर लीजिए तो आप इसे देख सकते हैं तो आप यह आ रहे हैं कि तो आप इसमें एड्रस अपना फिल कर सकते हैं कर लिए हमारा बिल्कुल लास्ट प्रिवू हम फॉर्म कर लेते हैं उसके बाद हमारा बिल्कुल लास्ट एक स्टेप रह जाएगा कि हमने फाइनल समेशन इसका फॉर्म का करना है तो आप देखिए हमने सब कुछ फिल कर लिया है फोटो भी आ गया है सिग्नेचर भी आ गया है तो लास्ट चुक क्याप्चा मरा बचता है यह वाला फोटो पिल्कुल लास्ट वीशन एप्लीकेशन अपरिकेशन फॉर्म वापका देखे बिल्कुल असा फॉम को बेरे भी इसको फिल कर सकते हrowsके लैकिल현 कुस्छ अगर आपने हमारा चनल अब तब भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें हम इसके रिगार्डिंग एड़केशन के रिगार्डिंग बहुत सारी वीडियो बनाते रहते हैं तो थैंक्यू थैंक्स वर वोचिंग है